Hey guys, welcome back to another video of AKG. मैं ऐसे सेंसिटिव टॉपिक्स में वीडियो बनाना पसंद नहीं करता हूँ, लेकिन आज जो खबर निकल के आई है mason greenwood वाली, मेरे ख्याल से इसके खिलाफ़ उठाना आवाज़ जो है वो बनता है, क्योंकि हम अक्सर ना इस चैनल पे जब प्लेयर्स कुछ इंडिविजुअल बहुत ही अच्छा कर जाते हैं तो उसके बारे में वीडियो बनाते हैं, लेकिन आज जो mason greenwood ने किया है आ, उसके खिलाफ़ जो है वो आवाज़ उठाना बनता है। ऑल दो मैं एक और चीज़ कहना चाहूँगा सभी लोगों से कि अभी वो अक्यूज़ हुए हैं अपनी गर्लफ्रेंड से, है ना, आ, अभी गिल्टी प्रूव नहीं हुए हैं, ना ही उनको federal system जो है वो यूके की गिल्टी प्रूव करी है। और हाँ, जब federal system जो है वो गिल्टी प्रूव नहीं करी तो हम कौन होते हैं गिल्टी प्रूव करने के लिए, अभी केवल अक्यूज्ड हैं। बट स्टिल यार, जो इनिशियल फाइंडिंग्स, जो इनिशियल सबूत उनकी गर्लफ्रेंड ने Instagram में डाला है, मेरे ख्याल से वो बहुत ही बहुत ही हॉरिफिक है, दिल दहला देने वाली है। वो तस्वीरें ले लीजिए आप, भाई ऐसा कैसे कोई किसी के साथ कर सकता है अगर mason greenwood ने सच में किया है तो। मोर ओवर जो वॉइस रिकॉर्डिंग उन्होंने डाली है वो सुन करके तो मुझे लग रहा है कि mason greenwood को ज़रूर से ज़रूर जेल होगी, और अगर उन्होंने सच में ऐसा कुछ किया है तो जेल तो होना बनता है भाई साहब। पहले आइसलैंड वाला एक कांड हुआ था mason greenwood का, अगर आपको याद होगा तो, जिसमें वो यूरोस से बाहर हो गए थे इंग्लैंड की टीम से, और फिर ये भी आज आपको देखने को मिल रहा है। यानी कि mason greenwood सच में जो है वो बदमाश आदमी है और उसके ख़िलाफ़ जो है वो अच्छे से जो है वो इन्वेस्टिगेशंस होनी चाहिए। मोर ओवर डोमेस्टिक वायलेंस मेरे नज़र में एक ऐसा टॉपिक है जिसके ऊपर जो है, जिसके ख़िलाफ़ जो है वो आवाज़ ज़्यादा उठती नहीं है। आपको डोमेस्टिक वायलेंस के विक्टिम हर चौथे पाँचवें घर में देखने को मिल जाएंगे, और विक्टिम केवल जनरल औरतें नहीं रहती हैं, मर्द भी जो है वो डोमेस्टिक वायलेंस के जो है वो शिकार होते हैं, और इसमें कुछ शर्मनाक चीज़ नहीं है। बात बस इतनी होती है कि ऐसे टॉपिक्स को जनरली उठाया नहीं जाता है। तो यहाँ robison जो mason greenwood की गर्लफ्रेंड है, उनको सल्यूट है मेरा कि वो ऐसी टॉपिक को जो है वो पब्लिकली सामने करी हैं, और I hope so that UK की federal system जो है वो ज़रूर जो है वो जस्टिस दिलाए robison को, और जो भी कड़ी से कड़ी जो है वो mason greenwood के ख़िलाफ़ जो है वो एक्शन ले, क्योंकि मेरे ख्याल से बहुत ही शर्मनाक जो है वो एक यहाँ पे काम किया गया है mason greenwood के द्वारा, और ये पहली बार नहीं दूसरी बार पकड़े गए हैं। बाकी अभी टाइम है गिल्टी प्रूव होने में, अभी तो केवल अक्यूज़ हुए हैं, बट स्टिल जो इनिशियल फाइंडिंग्स हैं बहुत ही दिल दहला देने वाली हैं। भाई कैसे कोई हाथ उठा सकता है, मुझको समझ में नहीं आता है यार, मतलब क्या ही मैं बोलूँ। एनीवेज, मैं ऐसे वीडियोस में टॉपिक बनाता नहीं हूँ यार, बट मेरे ख्याल से डोमेस्टिक वायलेंस एक ऐसा टॉपिक है जिसके खिलाफ आवाज़ उठाना जो है वो बनता है। More power to robison, absolute brave girl जिन्होंने सामने आकर के जो है वो ऐसे सबूत रखे हैं mason greenwood के खिलाफ। I hope so justice will be serve to robison. Anyways, bye.